हेलो स्ट्रेंट्स मैं हूं जोल चित्रांश और मैं आप सभी का अपने यूटेब चैलर में स्वागत करता हूं जिसका नाम है चित्रांश कॉमर्स क्लसेज चलिए शुरू करते हैं स्ट्रेंट्स हमारा आज से जो टॉपिक स्टार्ट हो रहा है वह है निमेरिकल प्रॉब्लम को सॉल्व करना सो हमारा जो फर्स्ट निमेरिकल के चैप्टर आएगा हमारे अकांटेंसी क्लास 11 की बुक में विच इस अकांटिंग एक्वेशन यह जो क्वेशन्स मैं पिक कर रह हूँ आपको यह जो हमारा है व्क गोयल की बुक जो निव एडिशन है उसमें आपका दिया हुआ यह कुशन पेज नंबर 6.2 मैं इस कुशन को आपको इजी तरीके से किस तरह से सॉल्व कर सकते हैं तो सारे कुशन को देखेंगे लेकिन मैं पहले फिर से आपको बता देना चाता हूँ कि अगर आपने अभी तक मेरा जो मैंने basic accounting terms का जो rule बताया था which is assets is always equal to liability plus capital यह वाला जो मैंने topic बताया था जिसमें thumbnail में यह भी mention आप है आप वीडियो देखेंगा हमारे class first year के playlist में मिल जायेगा अगर यह वीडियो नहीं देखा है तो यह chapter आपको नहीं clear होगा आपको पहले यह पता होना चाहिए कि assets में क्या क्या चीज़े आती हैं liabilities में क्या क्या चीज़े आती हैं तो यहां से उसके बास से आपका concept clear होना पूरा start हो जाएगा तो यहां पर मैं a question को solution start करता हूँ और अब एक point मैं पहले बता देता हूँ कि यहां पर assets में सारी चीज पासे transactions हमारे पास दी हैं जैसा कि मैंने accounting cycle जब वीडियो बनाया था देखेगा तो मैंने उसमें बताया था कि हमारे पास transactions आते हैं ट्रांजेक्शन से general entry pass करते हैं लेकिन उनके बीच में जो हमारा basic rule आता है which is assets is equal to liability plus capital तो यह concept हमारा सबसे पहले है question को solve किस तरह जिकरते हैं हमारे पास transaction दिया हुआ our first transaction to six transactions मैंने लिखे हुए है हम step by step आपको बताते चल ले हैं सबसे पहले transaction number first को हम solve करते हैं transaction number first क्या लिका है मैंने गोपाल started business with rupees 75,000 as capital it means that कि यहां पर आपको एक ही चीज़ याद रखनी है कि जो भी business man है उसे अपने आपको मानना है means यहां पर गोपाल कौन है हम जो question solve कर रहा है वो अपने आपको उस question का business man मान लेगा तो गोपाल यहां पर मैं हूँ आप solve करेंगे तो आप अपने आपको गोपाल imagine करके question को solve करेंगे तब question इदम easy हो जाएगा तो यानि कि हमने business start किया 75,000 capital से तो for example ऐसे समझें कि हमारा एक business organization हम है एक person जो की नाम है गोपाल अब हो क्या रहा है कि गोपाल अपने business में capital introduce कर रहा है और वो capital किस तरह से है cash के form में है तो business में क्या आया cash आया तो हमें सिर्फ यही concept याद रखना है जैसा कि मैंने rule में भी बताया था मेरे videos को आप इदम series में आप देखते चलिएगा तो मैंने आपको एक चीज़ बताया था rule जिसमें basic rules of accounting या golden rules of accounting के नाम से जिसमें अगर business में कोई भी चीज in होती है तो debit out हो तो credit और वो assets होती है assets के sense में तो यहाँ पर concept क्या आपाता है सबसे पहले तो transaction number first में यहाँ मैंने transition के लिए बहुत माइक्रो सा column यूज किया है लेकिन आप जिब copy में बनाएंगे तो थोड़ा सा page आप थोड़ा सा बड़ा लेके करेंगे थोड़ा सा प्लट के copy को तो उससे क्या होगा आप transaction को पुरा full लिख सकते हैं बट बिना लिखे भी काम जल लाएगा आपका transaction number first हमने पूरा note कर दिय अब हमने start किया सो बिजनस में cash आया अब cash क्या होता है business के लिए मैंने already बताया वह होता है assets यानि कि हम assets के column में सबसे पहला हमारा head आया which is cash ठीक है और दूसरी चीज क्या हो रही है वह cash जो business में आ रहा है वह क्या है business के लिए capital हमारे पास already दिया हुआ है तो हम इसके नीच credit के आएंगे हम उसको mention करते चलेंगे assets के जो जो चीज़ेंगे हम mention करते चलेंगे याद रखना series में हमें चलना ऐसी है तो for example हमने पहला mention किया cash अब ये gap छोड़ देना है क्योंकि बाखी transaction के लिए अब देखें आपको बहुत तरीके से questions लगाना सिखाया जा सकता है हो सकता बच्चों से हमेशा कहता हूं बोल्ड में जो questions शूड़ जाते हैं examination में जो questions शूड़ जाते हैं वो because of only mismanagement of time होता है time management अगर सही है तो फिर हमारा question within time लगता है एक दम तो मैं वही आपको पूरा process बता रहा हूं आप उसी process से follow करते चलेगा तो हमने सबसे पहले mention किया cash और हो गया capital तो cash हमारे business में आया कितना 75,000 तो हमने यह 75,000 एड किया is equal to का sign आ जाएगा और capital ही कितनी है हमारी 75,000 की liability हमारी यहां पर कुछ नहीं है तो zero अब क्या करेंगे यह जो पूरा process हो जाता है इसके बास से हम इस पूरी line को बंद कर देत है ठीक है एक straight line आप खीचिएगा और पूरी line को pack कर दीजेगा next इसके बास से जो term होता है हम equation means क्या करते है अपने left hand side right hand side को plus करके देखते चलते हैं कि equal है कि नहीं तो यहां पर हम लिखेंगे अपना first heading which is equation तो यह तो first transaction है इसमें 75,000 के उपर तो कोई amount है नहीं तो यहां अपर total करेंगे तो 75,000 होगा अभी आपको नीचे question में समझ में आएगा कि यह क्या process में बोल रहा हूं फिर यहां पे equal to के नीचे equal to zero और यहां हो गया 75,000 मिस जो जो transaction करते चलेंगे उसमें equation बनाते चलते हैं जैसे कि अब देखिए अभी यहां से आपको और clear होगा second transaction which is Gop Furniture purchase किया 5,000 का तो cash में purchase किया है आपर देखिए द्यान से लिखा हुआ है means हमने pocket से cash निकाला और pay किया और बदले में हमने furniture purchase किया तो हमारे पास से out क्या हो रहा है cash और in क्या हो रहा है furniture तो अब हम बात करें कि cash और furniture यही दोटा मोरे ना हमेशा दो account ही reflect करते हैं तो एक आ cash out हुआ furniture इन हुआ और दोनों ही term क्या हमारे business के लिए assets है cash भी assets है furniture भी assets है तो यहाँ पर हमने देखे mention कर दिया यही प्रेक्टुरन cash में प्लस यहाँ पर mention कर दिया furniture अब furniture जैसे ही हमने mention किया अब यहाँ पर करना है second transaction आपने note किया है तो जैसे ही एक नया account आयगा assets के लिए तो आप यहाँ पर add कर देगी तो बागी сब में आपको बस zero कर देना है ठीक है ना बागी सब में आपको बस zero कर देना है क्योंकि next transaction में होगि की entry होगी तो अब next transaction में हो क्या रहा है cash हमने pay किया तो cash हमारे पास से out हो यानि 5000 हमारे पास से cash minus हो जाएगा ठीक है और आएगा क्या furniture तो furniture के column में इस transaction के लिए हम 5000 प्लस कर देंगे क्योंकि यहां पर furniture आ रहा तक तो नहीं आ रहा था यहां पर आ गया और कुछ नहीं हुआ दो ही आफाउंड एफेक्ट हुए तो दो न हो गया फिर equal to के सामने equal to यहां पर कोई effect नहीं यहां पर भी कोई effect नहीं अब यहां पर हमारा यह equation complete हुआ तो यहां पर फिर हम पूरी line को बंद कर देंगे इस तरह से और इसके बास से क्या करेंगे हम अब यहां पर equation लिखेंगे क्योंकि पहले तो कोई हमारा equation था नहीं लिखेंगे अब देखें दो equation हो गया अब क्या लिखेंगे यहां पर हम new equation ठीक है new equation means what अब हमें सबको plus minus करना है सबको means in the sense यह जो line ने सिर्फ यह उपर नहीं कि यह line जो बंद किया इसके उपर वाले भी आपको add लेने सिर्फ यह line जो आपकी यहां के gap में दिख रही है उसको add कर के नीचे तो 75,000 minus 5000 which is 70,000 और यहां plus 0 plus 5000 which is 5000 फिर यहां पर आएंगे is equal to की नीचे 0 plus 00 and plus 75,000 and 0 75,000 यह हो गया ठीक है अब यहां पर देखिए चेक करना equation equal है कि नहीं तो 70,000 plus 5000 75,000 is equal to 0 plus 75,000 यह भी हमारा हो गया 75,000 अभी इसी में अब हमारे जो चीज़े चल टन चल नहीं है यह हमारा हो गया इसके बास से अब क्या condition बनती है इसके बास से new equation जब हो गया तो अब हमारे start होगा next equation next equation क्या है हमारा transaction देखेंगे third number गोपाल purchase goods for cash रुपी 20,000 means गोपाल हम हमने cash pay किया और goods purchase किया goods means what क्या purchase किया तो नाम नहीं पता तो जब भी किसी assets का हमें नाम नहीं पता होता है क्या assets हमने purchase किया है तो हम use करते है goods या फिर stock for example यहां पर हमने furniture यूज किया है तो furniture भी assets ही है तो furniture आ गया हमारा लेकिन goods भी आ रहा है लेकिन goods में उसका नाम क्या है नहीं पता तो हम यहां पर अलग से फिर heading mention कर देते हैं which is goods ठीक है या फिर stock भी लिख सकते दोनों से ही है और फिर यहां पर बाकी जितने columns हैं यहां पर हम zero mention कर देंगे क्योंकि यहां पर इनके कोई treatment नहीं हुए है तो इसलिए इस पर कोई effect नहीं पड़ेगा effect क्या पड़ेगा सीधे हमारे next transaction पर जो की third number है अब देखें इसको solution किया purchase goods for cash rupees 20,000 तो goods आया cash गया तो जो चीज आ रहे हो plus जो चीज जा रहे हो minus तो goods purchase के cash में तो cash हमारे पास से गया तो cash minus हो गया कितना cash minus होगा 20,000 तो minus 20,000 प्लस furniture को effect हुआ नहीं लेकिन goods आ रहे हैं तो goods में plus हो जाएंगे कितने 20,000 क्योंकि 20,000 cash एक ही और 20,000 का goods हमारे पास आ गया और goods और cash दोने हमारे लिए क्या होते हैं assets होते हैं stop आप जाके वीडियो में देखिएगा वहां से clear हो जाएगा यह हो गया process अब इसके वासे आगे बढ़ जाएंगे हाँ पर equal to इस पर कोई effect नहीं और इस पर भी कोई effect नहीं फिर यहां पर हमारा यह transaction complete हुआ और इसे हम पूरा full close कर देंगे और इसके वासे फिर आ हमारा equation सही है कि नहीं तो 70,000 minus 20,000 which is comes 50,000 और 5,000 plus 0 यहां पर हो गया 5,000 0 plus 20,000 becomes 20,000 is equal to 0 plus 0,0 75 plus 0 यहां पर हो जाएगा 75,000 अब equation check करते हैं चुकि यहां पर देखिए minus 20,000 plus 20,000 तो automatic 0 हो गया आप लोगो ने class math में और रेड़ी देखा होगा 10 में तो 50 plus 55 55 plus 20 हमारा हो जाएगा 75 और उसके बाद से फिर धर भी हो गया 75 हो गया हमारा equation equal फिर आएगे अपने फोर्थ नंबर transaction पे फोर्थ नंबर transaction इस गोपाल purchase goods यह है फोर्थ नंबर गोपाल purchase goods on credit for Rs.16,000 देखिए word आगया credit, credit means उधार, तो मैंने अल्रेड़ी बताया transactions are two types, the first is cash transaction and the second is credit transaction, तो credit transaction में मैंने दो ट्रंप बताया थे, एक credit purchase और एक credit sold, तो मैंने हमेशा बताया है, यहांसे देखिए कि अब एक फिर से अनूट कर दे रहा हूं, आप वीडियो देखिए कि जरूर से, credit purchase जब भी हम करते हैं, तो creditors आते हैं, यह liability होती है, और जब भी credit पे हम sold करते है तो हमारे debtors आते हैं, यह हमारे assets होते हैं, creditors है, क्योंकि इनको पैसा पे करना है, हम purchase कि तो हमें पैसा बादे पे करना है, liability, और हमने sold किया, तो हमें पैसा मिलेगा, तो यह हमारे लिए होगा assets, तो हमने क्या किया, गोपाल purchase, यहने हमने purchase किया goods on credit, उधार purchase किया है, तो यह तुरंत हो गया, 0 फिर क्या होगा, furniture पर को effect हुआ, नहीं क्योंकि furniture तुमने purchase नहीं किया purchase क्या किया है, goods तो goods ने कितने का goods, 16,000 अब एका plus, 16,000 purchase किया, अब effect क्या होगा, क्योंकि हमने credit पर purchase किया है, और credit पर purchase करेंगे तो कौन आता है, creditors और creditors होते हैं हमारे लिए liabilities, ठीक है, तो यहाँ पर हमने mention कर दिया creditors, ठीक है, अब क्या होगा, कितने के creditors हैं, 16,000 के, तो यह भी यहाँ mention हो गया, plus इस transaction के लिए capital amount 0 है, transaction complete, फिर इसे हम पूरा pack कर देंगे, और इसके बाद से हम क्या बना ही अपना new equation, तो फिर यहाँ पर जब करतें, तो वही new equation है हमारा, तो 50 plus 0, यह हो गया, 50,000, ठीक है, new equation में ब्लू से दिख रहा हूँ न, ध्यान से देखिएगा, इसलिए मैं आपको एकदम clear, new equation मैंने हमेशा blue marker से ही use किया है, और जो transaction note कर रहे हैं हम, वह हम black marker से use कर रहे हैं, so new equation is, 50,000 plus 5000, और 5000 plus 0, ठीक है, फिर इसके बास से, 20 plus 16 हो जाएगा हमारा, 36,000, फिर इधर आएंगे, equal to 0 plus 16, 16,000, फिर प्लस 75 plus 0, 75,000, यह हो गया हमारा new equation, clear, अब आप equation चेक करेंगे, तो दोनों साइड equal आएगा, ठीक है, हम लास्ट मैं आपको दिखाएंगे, first, नमबरा, फाइफ नमबर, point पे आता है क कि अब हमारा transaction है, goods costing rupees 12,000, sold on credit for rupees 15,000, मतलब कि हम जो है, एक goods की cost है, जो की है, 12,000, sold on credit हम बेच रहे हैं, उधार, लेकिन कितने रुपन बेच रहे हैं, 15,000 में, तो the term is what, देखे, मैंने आपर मेंशन किया न, जैसे ही credit sold आया question में, क्योंकि हमने credit sold किया, तो कौन आ जाएग क्योंकि वो अब हमको पैसा पे करेगा, जैसे कि हमने credit purchase किया, तो हम पैसा पे करेंगे, तो credit sold करेंगे, तो वो debtors हमें पैसा पे करेगा, वो क्या होता हमारे लिए, assets, तो यहाँ पर हम सबस्चे पहले goods के upside में mention कर देंगी, इधर हम, क्या, debtors, ठेक है, और यहाँ पर, जहा और हमारा question भी बहुत जल्दी sold हो जाएगा, यह हो गया हमारा pattern, अब हम आएंगे, fifth transaction पे note कर लिए, और अब हम इसे erase कर देते हैं, ताकि आप अच्छे से समझ सके कि यह amount कैसे आएगा, थोड़ा सा complicated है, लेकिन easy है, कैसे होगा, घ्रान से देखिए, goods, जो costing है, वो है 12,000, costing means क्या होता है, cost price, कितनी है, 12,000, means goods की cost price 12,000 है, sell कितने पे किया हमने, 15,000 पे, तो selling price हो गई, 15,000, तो अब आप तुरन देखते ही कह सकते हैं, मुझे बताने की जरूरत नहीं है, कि 12,000 रुपे का cost price है, और हम बेचने 15,000 पे, तो सर तुरन थी, आप लिग दीजे, 3000 का क्या हो आपको profit हुआ है, तो 3000 का हो गया profit, और profit के लिए मैंने तुरक अभी एक term बताया, capital स्टार्ट करने से पहले कि profit होगा, तो capital में plus होगा, अब question कैसे यहां पर solve करेंगे, तो धिहां से देखिए, करना क्या है हमें सिर्फ यहां पर अपने term में, कि यहां पर हमारा cash में क्या effect पड़ेगा, अरे तो फिर कहेंगे सर, जैसे credit कहा, तो credit में तो cash क्या, तो काम ही नहीं है, तुरंट zero हो जाएगा, फिर देखिने, क्या for future का कोई treatment आया, question है नहीं सर, goods का treatment आया, तो यह भी हो गया, zero, फिर क्या goods का treatment हुआ है, तो हाँ, goods का तो हो रहा है, तो क्या goods हम होगा, यहीं से minus हो जाएगा, goods, लेकिन 12,000 उप्रे का समान 15,000 बेचे, तो minus किसको करे, 12,000 या फिर 15,000, तो याद रखिए, businessman हमेशा cost price की entry करता है, तो cost price, कि उसके पास से कितने का stock actually उसके पास से जा रहा है, तो उसके पास से जा रहा है, 12,000 का, जो debtors पैसा पे करने वाल का समान हमने उसे 15,000 बेचा, तो debtors पे करेगा हमें कितना, 15,000, तो हमारे पास आएगा, तो जो चीज़ हमारे पास आ रही हो, plus, जो चीज़ हमारे पास से जा रही हो, minus, लेकिन अभी एक term more हुआ है, कि जब 12,000 रुपे का समान हमने 15,000 बेचा, तो 3000 का क्या हुआ हुआ है, और equal to देखें, इधर भी आगया, 3000, equation हमारा salt, फिर क्या करेंगे अभी से हम, pack कर देगे पहले, और आजाएंगे अपने last transaction के explanation के उपर, last transaction is what, transaction पहले हम लिख देगे, इसमें क्या new equation, ठीक है, सबसे पहले हम आजाएंगे अपने new equation पे, तो 50,000 प्लस 0 यहां पर, फिर 50,000 हो जाएगा, और 36 माइनस 12 करेंगे, तो यहां पर 24, ठीक है, 24,000 यहां हो जाएगा, और यहां पर हो जाएगा, 15,000, और फिर यहां पर हो जाएगा, is equal to 16,000, next हमारा 75 प्लस 3 हो जाएगा, 78,000, यह हमारा equation बन गया, सभी को आप चेक करिएगा, यह side और यह side equal आजाएगा, last transaction number 6 which is PED rupis 1000 for rent, PED, और PED मतलब क्या हुआ, हमने pay किया rent, तो pay किया मतलब क्या हुआ, expense हुआ, और expense हुआ, तो हमने कैसे pay किया rent, अपने घर का किराय, दुकान का किराय, हमने कैसे pay करते है, pocket से पैसा निकाला, दे दिया, तो pocket से पैसा निकल ला है, means business का अगर rent पे हो रहा है, और cash निकल रहा है तो paid rent लिखार और cash कितना निकला 1,000 तो तुरंग cash में से 1,000 minus हुआ ठेक furniture पर कोई effect नहीं हुआ क्योंकि furniture का नामी नहीं आया goods का नामी नहीं आया है debtors का कोई मतलब ही नहीं है is equal to creditors से कोई मतलब नहीं क्योंकि मैंने पहले ही बताया है expenses loss income profit तो paid word क्या है expense और वही अगर receive कहता तो वो क्या होता income तो expenses क्या होगा कहा से capital में से minus होगा so capital में जाएंगी यही 1,000 यहां से जाती सिर्फ हम minus कर दिंगे ठीक है 1,000 हमने यहां से minus कर दिया से यहां पर हमारा transaction पूरा full complete होता है लेकिन question की closing किस तरा से होती आप ध्यान से समझेगा item ठीक है ना ध्यान से दिखते चलेगा question को अब यहां पर लिखेंगे अपना sub equation होगा आप लिखेंगे अब लिखेंगे कि आपको transition है तो अब लिखेंगे final equation ठीक है final equation जोगी जहां question खत्ब तो last पर होगा final equation अब करते हैं 50 minus 1 becomes 49,000 plus यह हो गया 5000 फिर plus यह हो गया 24,000 यह हो गया 15,000 फिर next यह हो जाएगा 16,000 and the last is 78 minus 1 करेंगे तो यह हो जाएगा plus 77,000 minus plus का फूरूल पता होगा आपसे ठीक है तो यह हमारा पूरा term आगया question complete हो गया लेकिन question सही है कि गलत है यह कैसे पता करें तो इसका एक छोटा सा point देख लिजिया मैंने यहाँ पर लिखा और उसे erase कर लेते हैं आपको screenshot लेना होगा आप screenshot ले लिजिएगा फिर यहां से हम अब आते हैं इस term को erase करके ताकि हम यह जान से कि हमने जो किया है वो सही है यह गलत है तो हम पहले चेक कर लेते हैं हम सबसे पहले अपने assets वाले point को note कर लेते हैं तो assets में हमारे क्या क्या है 49 plus 5 24 15 means एक तरफ है 49,000 फिर है 5000 फिर है 24,000 फिर है हमारा 24,000 and the last is 15,000 ठेक है इतने termite इसे add कर लेते हैं ठेक है add किये amount आएगा 000 इधर हो गया और यह हो जाएगा पांच-पांच-दस-दस-दस-दस-दस-दस-दस-दस-द ठेक है 23 to carry आया 426 17 702 9 93,000 आया तो rule क्या कहता है assets का अगर 93,000 आ गया तो liability और capital दोनों add करने पर भी 93 आना चाहिए नहीं आया तो पूरी मैनत बेकार हो गई तो करते हैं चेकर हम अपने question में liability की value है 16,000 ठीक है और capital की value है 77,000 इन दोनों को plus करते हैं यह है liability यह है capital दोनों को हमने किया plus है so triple 0 तो यह भी हो जाएगा फिर और 7 और 6 करेंगा तो 6 और 6 12 और 1 13 13 3 3 3 1 carry 7 और 1 8 और 1 9 answer satisfied equation हमारा बन गया है यह हमारा पूरा होता है accounting equation के question हो जल्दी से जल्दी solve करने की technique simple technique हम पूरा अगर इक बार आपको लिखते हैं फिर कहते question इक बार पढ़िए फिर लिखिए फिर पढ़िए फिर लिखिए फिर लिखिए तो बहुत lengthy हो जाता process आपका time बहुत जादा रहा हूं कि पढ़ने के लिए तो आप कहीं भी पढ़ सकते स्कूल में भी पढ़ते हैं लेकिन questions जो हैं बहुत बच्चों को examination में छूट जाते हैं वह बहुत दुख होता है कि बच्चों को questions आते हुए भी अगर शूट जाते हो तो यह सबसे बड़ी problem की बात हो जाती है इ दो किसी question को अगर 20 minutes time लेता लगाने में तो यह guarantee कि मैं जिस्ट्रिक से बताऊंगा आपको तो 10-15 minutes में आप उस question को solve कर ले जाएगा और आपका 5-10 minutes बच जाएगा जो आप next question की utilize कर सकते हैं यही है हमारा time management और यही मुझे आपको यहाँ पर पूरा सिखाना है so students video like video अगर अच्छा लगा हो तो like जरूर करिएगा ठेक है और अपने दोस्तों के शेयर जरूर करिएगा ताकि इस तरह की question जो मैं regular अपडेट कर रहाँ नुमेरिकल स्टार्ट हो गया हमारे वीडियो पे तो अब आपको नुमेरिकल में help मिलती रहेगी ठीक है students channel को subscribe करिए बैल आइकन पर क्लिक करके notification को on कर लिजे ताकि regular वीडियो मेरी अपको अपडेट मिलती रहे अपने दोस्तों के साथ शेयर करिए lockdown में अपने पढ़ाई अराम से करते रहे किसी के पास अगर books available नहीं है तो वो मुझे WhatsApp कर सकते हैं क्योंकि link से book जो है PDF ड questions अब उन्हें provide करता होंगा आप बस पढ़ाई करते रहें okay friends all the best thank you